हलो वैश्णव जेसिक रश्ण आजे आपणे शक्कर टेटी नो पन्नो बनावीशु तो उष्ण काल मा शीतल सामगरी श्री प्रभूने अंगीकार करावा मावती होई छे तो एना अंतर गत आजे आपणे शक्कर टेटी नो पन्नो बनावीशु तो एमा आपड़ी आवी रितना एक सरस शकर टेटी लेवानी छे औने एने खासा करी औने सारी रितना लूची औने आवी रिते कट करी लेशु औने एकदम रसदार औने तयार होई एवी आपड़े टेटी लेशु तो अत्यारे सकर टेटी बजार माँ पण सरस रिते अवेलेबल होई छे तो आपड़े एवी सरस सुन्दर पाकी एवी टेटी लेशु अवे एवी रितना एटेटी जे तयार होई पाकी होई ए लई औने पसी एना आपड़े आवा बारिक टूक करी लेवाना छे अने जिटला बनी सके एटला आपड़े एना नाना टूक करी सुन्दर आपड़े एवी सरस आपड़े टेटी लेवानी छे अथ्वा तो मिसरी नो पावडर अंदर पदरावी सु जो शक्य होई तो मिसरी नो पावडर पदरावो केम के मिसरी अधिक शितल होई छे अने इलाई ची नो पावडर पाण अंदर पद्रावी देवों तो एक कटोरी आपड़े टेटी ना टूखोई तो पोणी थी एक कटोरी आपड़े मिसरी नो पावडर अंदर पद्रावी शक्किये छी अन्य पसी आवि रित्ना मिश्री अंदर मिक्स थाई ए रित्ना आपणे सारी रिते एने हलावी औने आवि रित्ना रस छुटे रितना हलावी देवानुँझे अने अंदर आपड़े जल पदरावता ना थी टेटी नो ज रस छुट से अने मिसरी अने टेटी बढ़ने एक बिजामा मर्ज था से येटले सरस आविरितना रस येनो छुटो पडशे आने आपड़े 5 एक मिनिट धाकी ने पची रेवा देशू तो धाकी ने आपड़े रेवा देईए एकले पची सरस आविरितना रस छुटो पड़ी जसे अने केवाई छने के स्री ठाकोर जी पण रस रूप छे तो रसदार शितल सामकरी आपड़े आविरितना टेटी ना पणनानी सीध करी छे आविरितना आपड़े भोग धराविये त्यारे अंदर आपड़े चमची जरूर मुकी सू तो श्री रसराज प्रभूने आरोगाव माटे रसदार सरस टेटी नो पणनो सीध धाई गयो छे तो आविरितना आपड़े टेटी नो पणनो केडा नो पणनो आमनो पणनो ए बधु आपड़े आविरितना सीध करी ओने आपड़े ठाकवर जीने समर पीशक कीये चीए चेशिक रख